मैंने थोड़े दिन पहले मंगाया था, अभी इसको पढ़ रहा हूँ मैं। ये the compound effect, यह है Darren Hardy द्वारा लिखा हुआ। तो बेसिकली ये ये बताता है, अब तक जितना मैं पढ़ा हूँ और समझा हूँ उसके अनुसार ये बताता है कि आप ये सोच सकते हैं कि एक छोटी चीज़ करने से क्या फ़ायदा, लेकिन अगर आप उस छोटी चीज़ को लगातार बार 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 करते रहें तो बहुत बड़ा इफ़ेक्ट डालती है लॉन्ग टर्म में। वैसे ही जैसे सपोज़ एक रॉकेट है, उसका पाथ डिफाइंड है कि उसको चाँद पे जाना है या मार्स पे जाना है, और वो अपने पाथ को पकड़े रहे तो वो चाँद या मंगल पे पहुँच जाएगा। लेकिन अगर पॉइंट ज़ीरो डिग्री का भी डेविएशन हुआ उसके पाथ में तो वो कहीं और पहुँच जाएगा। या आप ज़रूरी रोज़ एक्सरसाइज करें ना करें, लेकिन ज़रूरी है कि पाँच पुशअप या दो पुशअप या एक पुशअप डेली मारे तो लॉन्ग टर्म में आप देखेंगे कि जो ये सोचते हैं कि अरे एक पुशअप मारने से क्या होगा, तो उनके मुकाबले में आप डेली एक पुशअप मारते हैं तो सौ दिन में सौ पुशअप हो गया। लेकिन जो ये सोचता है कि अरे छोड़ो एक मार के क्या फ़ायदा, एक भी नहीं मारते, या तो आप मारे तो अच्छे से, नहीं तो ऐसे एक मारिए और वो करे। तो जो लोग ये सोचते हैं कि छोड़ो एक मारने से क्या होगा, तो उन्होंने सौ दिन में एक भी पुशअप नहीं मारा, आपने में सौ दिन में सौ पुशअप मार लिए। बेसिकली कहने का मतलब यह है कि छोटी छोटी चीज़ें करते रहने से लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा इफेक्ट होता है। तो अभी मैंने इसको लगभग पढ़ लिया है, तीस चालीस पेज बाकी है। इसको पढ़ने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि बेसिकली इसका क्रक्स क्या है या समरी बताऊंगा एक तरीके से। ये बुक अच्छी है, best seller है, तो पढ़ना चाहिए मेरे हिसाब से लोगों को। बहुत सारी चीज़ें नई सोचने समझने का पर्सपेक्टिव खुलता है। ठीक है, तो ये देखिए, इसको आप अमेजन या कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं।